नमस्कार दोस्तों, UPPCS की परीक्षा बहुत नज़दीक है। अन्य परीक्षाएँ भी जो हैं आपकी उसके लिए भी जो भी नज़दीक परीक्षाएँ हैं उसमें करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। उसकी एक श्रृंखला आज से पहले भी हम इसको डिस्कस करते हैं, डे का हर डे डिस्कस करते हैं, डे बाई डे डिस्कस करते हैं। लेकिन एक अंत में जो पढ़ाई का रुझान होता है वो होता है इम्पोर्टेंट पढ़ने। तो इम्पोर्टेंट के लिए हमने एक श्रृंखला यहाँ पर सोची। पहले की भांति हम ऐसा पहले भी कर चुके हैं, अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक श्रृंखला आपके लिए लेकर आऊँ। तो उसी के तहत आज ये पहला वीडियो है, पहली क्लास है। आप लोग इसको देखकर बताइएगा यह कैसी है, और उसके आगे फिर मैं आगे भी आपको क्लासेस दूंगा। जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे कि उनको यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा, जिनके पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। मैं ओम पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं। टेस्ट के रूप में अगर आप इसको देना चाहते हैं तो प्रश्न पढ़ने के बाद मेरे आप उसको पॉज करिए, वीडियो को आंसर दीजिए, मिलान करके स्कोर्स जरूर शेयर कीजिए, नहीं तो आपकी तैयारी के लिए तो ये अच्छा ही है। हाँ, पहले ही मैं कहना चाहता हूँ, अगर ये अच्छा लगेगा तो बताइएगा और इसको शेयर कीजिएगा लोगों तक, और आप अपनी पसंद करके बता सकते हैं इसको, क्योंकि फिर फालतू का एफर्ट मैं नहीं करूँगा। अगर आपके लिए लाभदायक नहीं है तो मैं इसको यहीं पे बंद कर दूँगा, ठीक है ना। आगे ये श्रृंखला आपके उस पर डिपेंड करेगी कि आपका रिस्पॉन्स क्या होता है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न लेते हैं। हाल ही में किस फिल्म को, यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है, बाद में प्रश्न लिखा आपको नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो किस फिल्म को इक्यानवे ऑस्कर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ विदेशी फिल्म श्रेणी में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के लिए चयनित किया गया? ये फिल्म थी village rock star. Black rock star जो फिल्म थी इसको चुना गया है, और इसको जो पैंसठवें राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए गए हैं उसमें भी इसको पुरस्कार को मिला था। और इसकी जो निर्देशक हैं वो हैं रीमा दास, है ना। तो रीमा दास का नाम भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, 23 से 25 अक्टूबर 2018 तक राज्य स्तरीय खेल महाकुंभ का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो ये पच्चीस, तेईस से 25, क्योंकि आपका पेपर 28 को है तो इससे पहले ये पूछा जा सकता है। तो ये हरियाणा में हो रहा है। राज्य स्तरीय खेल महाकुंभ का आयोजन हरियाणा में हो रहा है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताने हैं। 10-11 अक्टूबर 2018 के मध्य गुड गवर्नेंस पहल पर क्षेत्रीय सम्मेलन regional conference on good governance initiatives का आयोजन कोहिमा नागालैंड में किया गया, और इसका जो थीम था वो capacity building technology best practices by aspirational districts ये था। इन दोनों में से सत्य कथन आपको बताना है। तो सत्य कथन यहाँ पर है दोनों का दोनों, दोनों सत्य हैं, और इसका आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि दोनों सही हैं तो एक व दो दोनों सही हो जाएगा। यहाँ पे देख लिया कीजिए कि कौन सा कहाँ पे विकल्प दिया गया है। अभी आगे आपको प्रश्न मिलेंगे, मैं उसमें ऊपर नीचे कभी कभी कर देता हूँ, और रोज की क्लास जो लोग देखते हैं उसमें जानते होंगे वो कि मैं ऐसा करता रहता हूँ कि आप लोग ज़्यादा ध्यान देके प्रश्नों को करें। और जिन्होंने रोज़ का रोज़ करंट अफेयर देखा है उनको इधर दो महीने के लिए कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं, उनका सब कुछ तैयार है, बस सही से उसको देखा बराबर।
क्योंकि दो महीने से ही चल रही है तो पहले का हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। निम्नलिखित में से सत्य कथन आप बताइए। पाँच से आठ अक्टूबर 2018 के मध्य इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान लखनऊ में चौथे भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव आईआईएसएफ 2018 का आयोजन किया गया। महोत्सव का मुख्य विषय जो थीम था वो विज्ञान और प्रौद्योगिकी समाज प्रभावी भागीदारी निर्माण, यानी science and technology building partnership impacting society, ये था। ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपको बताना है कि क्या है, सही है कि गलत। तो दोनों के दोनों सही हैं, आंसर हो जाएगा सी। ध्यान रखिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यूपीपीसीएस का एग्जाम है, अगर आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए कि ये लखनऊ में हुआ है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पांचवा प्रश्न है, 26 से 28 सितंबर 2018 के मध्य स्मार्ट सिटी एक्सपो इंडिया 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये आयोजन जो किया गया है वो किया गया है जयपुर में। बिल्कुल सही से याद रखिएगा, ये समझ लीजिए प्रश्न छप चुका है, मुझे इतना इंपॉर्टेंट ये प्रश्न लग रहा है। आप दावा मत कर दीजिएगा कि आपने कहा था और नहीं आया ये, ऐसी बात यहाँ पे नहीं होती है। मैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होता हूँ होता है उसको मैं कहता हूँ कि ऐसा हो चुका है, जिससे आप उसको भूलें ना। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताने हैं। तेईस सितंबर 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वास्थ्य बीमा योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, आयुष्मान भारत जिसको कहते हैं, का शुभारंभ रांची झारखंड में किया। और दूसरा स्टेटमेंट है, योजना के अंतर्गत प्रतिवर्ष 10 करोड़ परिवारों को प्रति परिवार 5 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। बताइए इसमें दोनों स्टेटमेंट सही हैं कि गलत हैं, क्या हैं? तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। पहला तो ये सही है, रांची झारखंड याद रखिएगा, डायरेक्टली प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है। और ये जो दूसरा स्टेटमेंट है, 10 करोड़ परिवार है ना, 10 करोड़ परिवार हैं और एक परिवार में अगर 5 लोगों को टारगेट किया जाए तो ये 50 करोड़ लोगों को इसमें कवर किया जाना है। लेकिन यहाँ पर देखिए ये 5 लाख रुपये भी याद रखिएगा, और ये प्रतिवर्ष की बात हो रही है, 10 करोड़ परिवार, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मध्य क्षेत्रीय परिषद की 21वीं बैठक 24 सितंबर 2018 को कहाँ संपन्न हुई? तो ये बैठक संपन्न हुई है यूपी की राजधानी लखनऊ में। Very important, most important question, मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक है। तो अब इसको, इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? लगभग मोटा मोटा अगर आपको गेस हो तो गृह मंत्री जो हमारे हैं राजनाथ सिंह, वही करेंगे। अगर वो उपलब्ध नहीं होंगे तो राज्य मंत्री जो गृह होंगे वो करेंगे। लेकिन लखनऊ की बात थी, यूपी के ही वो थे, तो उन्होंने ही किया था इसको। मैं ऐसे याद करा रहा हूँ आपको, तो ये राजनाथ सिंह जी ने ही इसको किया था। अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताने हैं। 19 सितंबर 2018 को आर्थिक मामलों की मंत्री मंडलीय समिति द्वारा बुदनी, इंदौर, मांगलिया गांव यहाँ पे के बीच में नई रेल लाइन के निर्माण हेतु मंजूरी प्रदान की गई, ठीक है ना। और इस रेल लाइन की लंबाई 105.5 किलोमीटर होगी। सत्य कथन आपको बताना है, तो इसमें से पहला कथन तो सत्य है, दूसरा कथन गलत है। ये 205.5 किलोमीटर ये अनुमानित है, ठीक है ना, कि ये लाइन होगी, तो ए आंसर इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
भारत में पोषण अभियान के अंतर्गत एनीमिया मुक्त भारत के लिए जन जागरूकता कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। भारत में सभी आयु वर्ग में औसतन 40 प्रतिशत लोगों में खून की कमी है। घर में बच्चों की देखभाल एच बी वाई सी इसको बोलते हैं। कार्यक्रम का उद्देश्य पोषाहार की स्थिति सुधारना तथा शिशु मृत्यु दर में कमी लाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है आपके मेंस एग्जाम के लिए, लेकिन प्री के लिहाज से इसको देखिए तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। हमारे यहाँ देखिए, हम लोग जो भोजन करते हैं तो उसमें जो पोषण की तत्व, पोषक तत्वों की मात्रा है वो बहुत कम होती है। हमारा भोजन जो है भारतीय, वो कई मामलों में देखा जाता है तो बहुत ऑयली है, बहुत स्पाइसी है, तो इस कारण इसके चक्कर में बहुत बार हम आलू ही खाते रह जाते हैं और पौष्टिक चीज़ें नहीं ले पाते। डोज तो ज़्यादा होती है, ज़्यादा खा जाते हैं, तो ज़्यादा खाने से कोई पोषक तत्व तो नहीं मिलता है। तो ये ध्यान रखिए, अपना एक बना के चलिए कि हफ्ते भर में ऐसे ऐसे हमको चीज़ों को खाना है, तो थोड़ा सा आप कम बीमार पड़ेंगे, स्वस्थ रहेंगे। और अगर सब कुछ ये सही कर लीजिए तो वास्तव में बीमार तो मैं ये नहीं कह सकता हूँ कभी नहीं पड़ेंगे, लेकिन बहुत कम पड़ेंगे। और प्रदूषण जो एनवायरनमेंट में है उसको तो आप दूर नहीं कर सकते, नाक में अगर धूल जाएगी, नाक में धुआँ जाएगा तो उससे तो समस्या होनी ही है, ठीक है ना। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं और एक दो तीन इसका सभी आंसर हो जाएगा। आप लोग परेशान न होइए, इसका मैं पीडीएफ आपको TELEGRAM चैनल जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है वहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा। बस आप इसको सुनते रहिए और फिर एक बार वहाँ से देख लीजिएगा, फिर नहीं समझ में आएगा तो एक बार यहाँ पे स्पीड तेज करके आप जो यहाँ पे देखिए ऐसे यूट्यूब पे यहाँ पे बटन देखते हैं ना, ऐसे इसको क्लिक करेंगे यहाँ पे तो ये दूसरी चीज़ खुली हुई है, तो ये जो थ्री डॉट वाला बटन है वहाँ पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे स्पीड आता है कि उसको 1.5 कर दें, 1.25 ऐसे करके बढ़ाने घटाने का। तो आपको जब कम रिवाइज करना हो तो स्पीड बढ़ा के कर लिया कीजिए। दसवां प्रश्न है लोटस चार। लोटस चार देखिए क्या है, local treatment of urban sewage stream for healthy reuse. ये जो परियोजना है निम्नलिखित में से किन दो देशों के वैज्ञानिकों की संयुक्त पहल का परिणाम है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये भारत और नीदरलैंड, ये दो देशों के वैज्ञानिक, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, ने मिलकर ये लोटस एचआर यानी कि local treatment of urban sewage streams for healthy reuse के लिए ये समझौता किया है और उन्हीं की ये संयुक्त पहल है। लोटस एचआर करके भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। ऐसे प्रयोग स्टेट एग्जाम वाले बहुत करते हैं, कमीशन जो है। हाल में जम्मू एवं कश्मीर के राज्यपाल ने राज्य को खुले में से, खुले में शौच से मुक्त यानी ओडीएफ घोषित किया है ना, ओपन डेफिनेशन फ्री। तो इस राज्य में कुल कितने जिले हैं? पूरा राज्य फ्री हो गया इसलिए जिला पूछा जा रहा है, तो इसमें कुल 22 जिले हैं। डी विकल्प इसका सही है, ध्यान रखिएगा। और एक प्रश्न मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुका हूं इसलिए पूछ रहा हूं, अब तक कितने राज्य ओडीएफ हो चुके हैं?
बताइएगा कमेंट बॉक्स में। पहले इसको मैंने डिस्कस किया था। बारहवां प्रश्न है, किस राज्य द्वारा युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देने के लिए हाल में मुख्यमंत्री युवा नेस्थाम वेबसाइट का शुभारंभ किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बेरोजगारी भत्ता युवाओं को दिया जा रहा है। जो लोग तैयारी कर रहे हैं, लगभग सब लोग बेरोजगार हैं। लगभग की बात मैं कर रहा हूँ, कुछ लोग रैंक सुधारने के लिए दूसरी पोस्ट के लिए भी करते हैं, छोटी पोस्ट पे हैं, पता चला वो वीडियो हैं तो वो अब यूपीएससी का, यूपीपीएससी या यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं, तो उनके लिए मुख्यमंत्री युवा नेस्थाम वेबसाइट का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है? तो ये आंध्र प्रदेश में किया गया है। कंफ्यूज मत होइएगा, अधिकतर इसमें तेलंगाना में लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। दूसरा विकल्प देखिए डी वाला तेलंगाना दिया, लेकिन तेलंगाना नहीं, याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में किया गया है। सिंधु घाटी की सभ्यता एक परिचय, इस पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है और इस पुस्तक को मैं आपको बताना चाहता हूं कि दो लोगों ने मिलकर लिखी है, डॉक्टर संजीव श्रीवास्तव और Rajesh Kumar. A option is correct. Sindhu घाटी की सभ्यता के बारे में यह पुस्तक है, इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है। किस राज्य द्वारा स्वच्छ धारा कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया? तो ये राज्य आंध्र प्रदेश है, इसके द्वारा स्वच्छ धारा कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला प्रश्न है पंद्रहवां, हाल ही में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है ना, एएआई ने निम्नलिखित में से किस एयरपोर्ट को विकसित करने का फैसला किया है? तो ये देश का एयरपोर्ट नहीं है, ये विदेश का है, क्योंकि चारों विकल्प देखिए विदेशी भी हैं, सारे दूसरे देशों के हैं। याद रखिएगा ये श्रीलंका का एयरपोर्ट है, लेकिन हो सकता है कि श्रीलंका में भी दो एयरपोर्ट का नाम दे दे, तो पलाली एयरपोर्ट याद रखिएगा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। पलाली एयरपोर्ट श्रीलंका में है। ये भी पूछा जा सकता है कि पलाली एयरपोर्ट कहाँ है, सुमेलित करके पूछा जा सकता है, असुमेलित दे देगा या कुछ दे देगा ऐसे। वर्ष 2018 के प्रतिष्ठित राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किसको किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर पीसीएस में पूछा जाता है, सारे एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट ही प्रश्न है। तो एस मीराबाई चानू और विराट कोहली को दिया गया, ठीक है ना, ये जो पुरस्कार इन दोनों लोगों को दिया गया। इस पर बहुत सारी आपत्तियां भी हुई थी कि और सीनियर्स प्लेयर हैं उनको क्यों नहीं दिया गया, प्लेयर्स ने खुद आपत्तियां की थी, लेकिन आपको बस इतना याद रखना है कि एस मीराबाई चानू और विराट कोहली को दिया गया। निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। एक तरफ खिलाड़ी दिए, दूसरी तरफ उनका क्षेत्र दिया हुआ है, तो इसमें से असुमेलित कौन सा है? तो ये नीरज चोपड़ा तीरंदाजी से संबंधित नहीं है। नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है ये आपको बताना है। अगर आप ये बता ले जाएंगे तो मैं सोचूंगा कि डेली करंट अफेयर जो हम लोग डिस्कस करते हैं उसका कुछ लाभ है, ठीक है ना। नायब सूबेदार जो जिनसन जॉनसन है ये एथलेटिक्स से संबंधित हैं, और ये जो मनिका बत्रा हैं ये टेबल टेनिस से संबंधित हैं। देखिए मैं एक बात यहाँ आपसे कहना चाहता हूँ कि जब भी आप पढ़िए तो इतना अच्छे से उसको तैयार कर लीजिए। निगेटिव मार्किंग में सबसे जो बड़ी बात है वो यही है कि आप अगर अच्छे से तैयार कर ले जाएंगे तो आपका सब कुछ निगेटिव मार्किंग या कुछ भी हो, सब सही हो जाएगा, क्योंकि जो पोर्शन आप करेंगे उसको सही से करेंगे और जो छोड़ेंगे वो सही से छोड़ देंगे उसको। लेकिन जब थोड़ा थोड़ा पढ़े रहते हैं तो दिक्कत होती है। नीरज चोपड़ा जो है ये भी एथलीट हैं, एथलेटिक्स से इनका संबंध है, तीरंदाजी से इनका संबंध नहीं है, तो ये ध्यान रखिएगा, ए ऑप्शन इसका इनकरेक्ट है। निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताना है। उड़ीसा राज्य की विधानसभा द्वारा राज्य में विधान परिषद की स्थापना हेतु प्रस्ताव पारित किया गया है, अभी हाल में ये किया गया है। और उड़ीसा राज्य की विधान परिषद में उनचास सदस्य होंगे। जो विधान परिषद में सदस्य होते हैं वो जो भी विधानसभा में होते हैं उसके वन थर्ड होते हैं, जितने भी होंगे उसके तिहाई, तो इसके एक तिहाई जो हो जाएंगे वो उनचास सदस्य यहाँ पे होंगे। अभी तो हम देखेंगे ये सही है कि गलत है। और वर्तमान में भारत में छह राज्यों में द्विसदनीय विधानसभा है। अब इसको हमको बताना है सत्य कौन सा है। पहला सही है और दूसरा भी सही है, उनचास सदस्य होंगे। तीसरे पे ध्यान दीजिए, जब तेलंगाना और आंध्र प्रदेश अलग हुआ था तो सात में हो गया था, ठीक है ना। राज्यों के नाम आपको याद होंगे, उत्तर प्रदेश और जम्मू कश्मीर, बिहार और तेलंगाना हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया। ऐसे आपको जो राज्य पता है वो तो पता ही है, लेकिन ये सातवां हो गया था जब ये तेलंगाना हुआ था। अब जो होंगे वो आठ होंगे आगे, लेकिन वर्तमान में पूछा जा रहा है छह राज्यों में, तो ये गलत है, वर्तमान में सात में है। मैंने बताया ना कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना जब अलग हुआ था तो सात में वर्तमान में है, तो ये तीसरा गलत हो जाएगा, एक दो सही हो जाएगा। और जब उड़ीसा में भी हो जाएगी तो यहाँ पे आठ हो जाएगा, ये आंकड़ा जो पहुंच जाएगा, ध्यान रखिएगा। उन्नीसवां प्रश्न, हाल ही में भोपाल मध्य प्रदेश में नेशनल जेम मिशन का उद्घाटन किया गया, इसके संबंध में सत्य कथन आपको बताना है। ये केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया है। वर्तमान में इस पोर्टल पर छब्बीस हज़ार पाँच सौ छप्पन सरकारी विभाग और एक लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ दो विक्रेता और चार लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस उत्पाद पंजीकृत हैं। देखिए कितना बड़ा स्टेटमेंट हो गया, लेकिन जब ऐसा होता है तो ये सही ही होता है। और तीसरा है पंजीकृत सेवाओं की संख्या इस पे उनतालीस सौ बत्तीस है, तीन हज़ार नौ सौ बत्तीस, तो ये भी सही है। ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। कभी भी ध्यान रखिए, जब बहुत ज़्यादा आंकड़ों में आपको उलझाएगा तो वो स्टेटमेंट लगभग सही होता है। जब एक ये छोटे में इसी में कर देगा चार हज़ार है या पैंतालीस सौ दे देगा या उनचास सौ दे देगा, तो गलतियां यहीं पे होती हैं, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। मंत्रालय सही से देख लिया कीजिए, है ना, क्योंकि ये नेशनल जेम है, ई मार्केट प्लेस है, तो वाणिज्य मंत्रालय दिया है, तो ये लगभग सही है, ठीक है ना, अपवाद बहुत कम ऐसे होते हैं। अगला बीसवां प्रश्न है, हाल ही में जारी फॉर्च्यून की चेंज ऑफ द वर्ल्ड सूची 2018 किस भारतीय कंपनी को प्रथम स्थान इसने प्रदान किया? तो प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है रिलायंस जियो को, है ना, जो फॉर्च्यून की चेंज ऑफ द वर्ल्ड सूची। देखिए ये इसने क्या किया है, अब जो माना ये जा रहा है कि इसने हर हाथ में इंटरनेट, हर हाथ में मोबाइल, हर हाथ में स्मार्टफोन, और जितनी भी योजनाएं परियोजनाएं हैं सब देखिए आजकल इंटरनेट पे आप उससे एक्सेस कर सकते हैं, उसको पहुंच स्थापित होती है, तो इसीलिए पुरस्कार इसको दिया गया है रिलायंस जियो को। हाल ही में मरीजों के अधिकारों के चार्टर का मसौदा केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया।
निम्नलिखित में से कौन से अधिकार इसमें शामिल हैं? गोपनीयता, मानव गरिमा, निजता का अधिकार, आपातकालीन चिकित्सा देखभाल का अधिकार, सूचना का अधिकार। तो ये सारे के सारे अधिकार इसमें शामिल हैं। एक, दो, तीन, ये जो भी अधिकार दिए हुए हैं तो ये मरीजों के जो अधिकारों का चार्टर है इसमें सब शामिल है। और मंत्रालय याद रखिए, क्योंकि मरीजों की बात है तो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की बात होगी। बाईसवां प्रश्न है, हाल ही में भारत सरकार ने किस मंत्रालय ने सार्वजनिक उपक्रमों के लिए खेल नीति जारी की? भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय है जिसने सार्वजनिक उपक्रमों के लिए खेल नीति जारी की है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि यहाँ पर खेल मंत्रालय आपको नहीं टिक करना है, ठीक है ना। यहाँ पे दिया भी नहीं है, देखिए अब थोड़ी सी समस्या हो सकती है, तो इसको आपको जो याद ही रखना होगा। तो ये है इस्पात मंत्रालय। इस्पात मंत्रालय ने सार्वजनिक उपक्रमों के लिए खेल नीति जारी की है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न तेईसवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा राज्य में मूल स्थिरीकरण नीति की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई है? ये भी ठीक ठाक प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है। तो ये आप उत्तर प्रदेश में टिक कीजिएगा, उत्तर प्रदेश नहीं है। कई बार जब हम जिस स्टेट का EXAM देते हैं वहीं पे उसको टिक करने लगते हैं कि यही होगा, तो ये गलत है, ये नहीं है। पंजाब इसका सही है। मूल स्थिरीकरण निधि की स्थापना जब होगा तो ये पंजाब हो जाएगा। डी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है तेईस का। चौबीसवां प्रश्न है, हाल ही में जीएसटी काउंसिल ने डिजिटल पेमेंट पर टैक्स छूट देने का फैसला किया, इस संबंध में सत्य कथन बताना है। सुशील मोदी की अध्यक्षता में गठित मंत्रिमंडल जो मंत्री समूह थी उसकी सिफारिश पर यह फैसला किया गया है। करंट अफेयर की क्लास में हमने इसको डिस्कस किया था। भीम रुपये यूपीआई या डिजिटल माध्यम से भुगतान करने पर अधिकतम सौ रुपये की छूट इसमें दी जाएगी और इस देश में, इसे देश में डिजिटल भुगतान को प्रोत्साहन, प्रोत्साहित किया जाएगा, प्रोत्साहन मिलेगा, तो प्रोत्साहित किया जाएगा। तीनों का तीनों स्टेटमेंट सही है भाई, तीसरे में तो कोई डाउट है ही नहीं है। सुनिए, सुशील मोदी भी आप जानते होंगे, और सौ रुपये की छूट ही दी गई है, इसमें कोई एक हज़ार की नहीं दी गई है। मध्य सोचिएगा कि बहुत तगड़ी छूट दी जाएगी, सौ रुपये ये सरकार के लिए ऐसे छूट देना बहुत होता है। तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा, एक दो तीन सारे के सारे इसमें सही है। हाल ही में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने विश्व के सबसे बड़े ओपन इनोवेशन मॉडल के तृतीय संस्करण स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2019, आपको याद रखना है कि स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2019 का शुभारंभ कहाँ किया गया था और किसके द्वारा किया गया था, तो प्रकाश जावड़ेकर ने किया था और इसको किया था नई दिल्ली में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। छब्बीसवां प्रश्न, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश प्रसंस्कृत तिल निर्यात नीति 2018 से 23 की ये नीति है, इसको मंजूरी प्रदान की गई है। उसके बारे में सत्य कथन पर आपको विचार करना है कि कौन सा कथन असत्य है। असत्य कथन, सत्य आपको पता होगा तो असत्य आप निकाल लेंगे। पहला है कि आड़तियों के माध्यम से खरीदारी करने पर मंडी शुल्क का पर मात्र दो प्रतिशत छूट प्रदत्त की गई है।
प्रसंस्कृत तिल की प्राप्ति के पश्चात अवशेष 25 प्रतिशत पर नियम के तहत मंडी शुल्क एवं विकास उपकर की वसूली की जाएगी। और ये तीसरा स्टेटमेंट देखिए, नीति ये जो है इसके अंतर्गत तिल का निर्यात दायित्व सिद्ध करने के लिए प्रसंस्कृत तिल का आदर्श रिकवरी मानक पैंसठ परसेंट निर्धारित किया गया है और ये नीति पाँच वर्षों, तो पाँच वर्षों तक तो ये रहेगी। तीसरे में ये गलत है, ये पैंसठ परसेंट नहीं पचहत्तर परसेंट है। ये प्रश्न ऐसे ही डिटेल में पूछा जा सकता है क्योंकि यूपी की बात है, तो ये पैंसठ परसेंट नहीं पचहत्तर परसेंट है, यानी कि जो प्रसंस्कृत तिल का आदर्श रिकवरी मानक है वो पचहत्तर प्रतिशत है इस नीति के अनुसार। अगला प्रश्न है सत्ताईसवां प्रश्न, 18 अगस्त 2018 को मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रधानमंत्री अटल, जो पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्मृति को अक्षुण्ण बनाए रखने के संबंध में कई निर्णय लिए गए। इनमें से कौन सा असत्य कथन है? भोपाल और ग्वालियर में अटल जी की याद में भव्य स्मारक का निर्माण किया जाएगा, पहला स्टेटमेंट। दूसरा है ग्वालियर और गुना में अटल जी की याद में स्मृति वन की स्थापना की जाएगी और आगामी वर्ष में स्कूली शिक्षा में पाठ्यक्रम में इनकी जीवनी शामिल की जाएगी, अगला स्टेटमेंट है। और अंतिम स्टेटमेंट है डी विकल्प, सरकार अटल जी के नाम पर तीन राष्ट्रीय पुरस्कारों की स्थापना करेगी। तो इसमें और सब सही है, बस बी विकल्प ये गलत है। ये ग्वालियर और गुना नहीं, ग्वालियर और भोपाल में ऐसा किया जाएगा। ग्वालियर और भोपाल में इनकी स्मृति में स्मृति वन की स्थापना की जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट है। वहाँ के मुख्यमंत्री शिवराज चौहान हैं, भारतीय जनता पार्टी की वहाँ पे गवर्नमेंट है, ठीक है ना। राज्यपाल आप बता दीजिएगा, मुझे याद भी नहीं आ रहा है, ठीक है ना। कई बार आप लोग कहते हैं ना कि जो मुझे याद नहीं होता है तो मैं पूछ लेता हूँ, चलिए मुझे नहीं याद है आप बता दीजिएगा। अट्ठाईसवां प्रश्न है, हाल में स्टेशन स्वच्छता पर तीसरे पक्ष की सर्वेक्षण रिपोर्ट स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत 2018 जारी की गई। ए वन श्रेणी के स्टेशनों में से सबसे स्वच्छ स्टेशन कौन सा है इस रिपोर्ट में? तो ये स्टेशन है जोधपुर। जोधपुर कहाँ है? राजस्थान में। तो राजस्थान का ये स्टेशन है जोधपुर, याद रखिएगा। जीवन सुविधा सूचकांक 2018 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? जीवन सुविधा सूचकांक 2018 आवास एवं शहरी मामले मंत्रालय की एक पहल है, पहला कथन। दूसरा है यह सूचकांक चार स्तंभों संस्थागत, सामाजिक, आर्थिक और भौतिक पर आधारित है। और तीसरा है सूचकांक में पुणे को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ और सूचकांक में 121 शहरों को शामिल किया गया है। ये डी विकल्प अंतिम विकल्प है, यही गलत है, डी विकल्प गलत है, इसमें 111 शहरों को शामिल किया गया है, 121 को नहीं, तो यही गलत है। और ये सब याद रखिएगा, पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा। अंतिम प्रश्न है तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से सत्य कथन आपको बताने हैं। 11 अगस्त 2018 को केंद्रीय सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री श्री रविशंकर प्रसाद ने गुवाहाटी में डिजिटल नॉर्थ ईस्ट विजन 2022 जारी किया। यह विजन दस्तावेज उत्तर पूर्व के लोगों के जीवन को सुगम बनाने के लिए एवं जीवन स्तर में सुधार लाने के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकी का लाभ उठाने पर जोर देता है। और अंतिम इसका तीसरा स्टेटमेंट है, डिजिटल प्रौद्योगिकियों के उपयोग में 50 लाख राज्य सरकारी कर्मचारी के लिए क्षमता निर्माण किया जाएगा। ध्यान से पढ़िए तीनों स्टेटमेंट को। पहला दूसरा तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या तीसरा स्टेटमेंट सही हो सकता है? क्या इस राज्य में पचास लाख राज्य कर्मचारी हो सकते हैं? गलत है, ये पचास हजार होगा। पचास हजार की यहाँ बात हो रही है, तीसरा गलत हो जाएगा और आंसर हो जाएगा डी, केवल एक व दो। ये तीस प्रश्न आपको कैसे लगे? परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ये तो मेरा दावा है, निश्चित यहाँ से आपको प्रश्न मिलेंगे। अच्छे लगे होंगे, रिस्पॉन्स दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इसको, अपनी पसंदगी यानी अपनी लाइक बता के इसको बताइएगा। पीडीएफ में इसको TELEGRAM लिंक पे आपको उपलब्ध करा दूंगा। TELEGRAM लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस लिंक के माध्यम से आप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए जो TELEGRAM का चैनल है, और वहाँ से इसका पीडीएफ आप प्राप्त कीजिए। जो लोग डेली का करंट अफेयर यहाँ पर IAS Prep पे देख रहे हैं उनके लिए कोई समस्या नहीं है, वो आराम से इन सारे प्रश्नों का जवाब दे देंगे। ये मेरा कहना है, दावा है कि आप ऐसा कर सकेंगे। फिर मिलते हैं आपके रिस्पांस के according. Thank you, thank you very much, all the best.